Hello friends, welcome to SITARAM IAS YouTube channel. In this video we will discuss part 4 of test 15 of test series by VISION IAS for PRELIMS 2023। और यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो हमने पहले जो देख चुके हैं वो देखते हैं कि 1 टू 75 क्वेश्चन हमने कर लिए हैं टेस्ट 15 के। टेस्ट का नंबर आप मैच कर लें। टेस्ट का नंबर आपका है टेस्ट नंबर 3799, ठीक है। आपके पास में टेस्ट सीरीज बुकलेट आपके पास अवेलेबल होगी और यहाँ से आप आगे चलेंगे। 1 से 75 क्वेश्चन हमने पहले अटैम्प्ट कर लिए हैं, तो यहाँ से हमें देखना है 76 क्वेश्चन से लास्ट तक के, ठीक है। इससे पहले की वीडियोस मैंने अपलोड कर दिए हैं, वहाँ से आप एक बार देख लें जाके और टेस्ट को अटेम्प्ट करें। कुछ ईजी क्वेश्चन हैं, उनको आप आसानी से वहाँ से, मैंने उनको ज़्यादा एक्सप्लेन भी नहीं किया और सीधा वहाँ से आगे अपन फॉरवर्ड कर दिया है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 76 पे, 76 में आप देखिए कि in the context of colonial rule in India, यहाँ पे आपसे पूछा है कि आपको कंसिडर करने हैं ये statement with respect to Pirpur committee. अब पीरपुर कमेटी जो है ना, आपको यदि मालूम है किसके ऊपर थी, तो देखिए आपका जो कांग्रेस रूल्ड आपके जो प्रोविंस थे ना, आईएनसी रूल, ठीक है, वहाँ पे कुछ ऐसा कहा जाता है कि वहाँ पे काफ़ी एट्रोसिटीज़ की गई थी, एकदम हिंदू राज्य जैसा कुछ सेटअप करने के लिए आईएनसी ने कुछ काम किए थे उधर, ऐसा कहा जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे आपका एक पीरपुर कमेटी नाम से कमेटी एस्टेब्लिश की गई 1939 में। ये लगाई गई थी आपकी मुस्लिम लीग के द्वारा एस्टेब्लिश की गई। उसका काम ये था कि इंडियन कांग्रेस जो है, इंडियन नेशनल कांग्रेस, उससे रूल जो आपके जगह जो है, जो प्रोविंस है, वहाँ पे एट्रोसिटीज़ को चेक किया जाए, इतना वहाँ पे मेनली काम था, ठीक है। और इसको जो पीरपुर कमेटी जो है ना, तो पीरपुर के यहाँ पे कोई नवाब वगैरह थे, ठीक है, कोई किंग, किंग वगैरह, राजा वगैरह थे, उनके नाम से थी ये, तो इसको आप ज़रूर याद रखें। अब स्टेटमेंट यहाँ से आप देख लें कि it was appointed by Muslim League, तो ये स्टेटमेंट आपको अब दी हुई इन्फॉर्मेशन से आपको पता चल रहा होगा, ठीक है। बाकी आप इसके अलावा जो चीज़ें हैं वो अभी थोड़ी देर में देखेंगे। सेकंड है आपका कि कमेटी चेयर की गई मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा, तो मोहम्मद अली जिन्ना इसमें नहीं थे, ध्यान रखना, चेयर वो इनको नहीं किया था। इनके जो यहाँ पे जो पीरपुर गांव जो है ना, यहाँ का कोई किंगडम था, पीरपुर नाम से कोई जगह थी, मतलब वहाँ के कोई किंग थे, मुस्लिम किंग थे, उन्होंने इसको हेड किया था। इसके अलावा third statement is the objective of the committee was to prepare a report on the atrocities supposedly committed by Congress. तो ये आप जस्ट मैंने आपको बताया, राइट ऑप्शन है थर्ड वाला, तो सेकंड को हटा दें। इसके अलावा दो चीज़ और आप याद रखें कि जब मुस्लिम एट्रोसिटीज़, देखिए अभी तो जैसे आपको गवर्नमेंट का सिस्टम पता चल रहा है तो वहाँ पे ऐसी कोई चीज़ें पूछी नहीं जाएंगी, लेकिन फिर भी आपको बता देता हूँ कि एक ही फजलू हक की एक रिपोर्ट थी, वो आपकी मुस्लिम एट्रोसिटीज़ के लिए जानी गई। दूसरा आपका एक शरीफ रिपोर्ट थी, ठीक है, ये भी मुस्लिम पर हुई एट्रोसिटीज़ के बारे में जांच करने के लिए थी। इसके अलावा आपका ये पीरपुर कमेटी जो nineteen thirty eight, 1938 को आप याद रखें, वही आपका जो सुभाष चंद्र बोस वाला जो टाइम था ना, आपका हरिपुरा त्रिपुरी वाला सेशन 38 39 वाला, तो उस टाइम पे इसको आप देखें और क्रोनोलॉजी में यदि सेट करने आए तो वहाँ से आप इसको अपन एलिमिनेट कर लें ऑप्शन को और क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लें।
आगे क्वेश्चन 77 पे चले। 77 क्वेश्चन में आपसे पूछा है, वो चीज़ आप एक बार रीड कर लीजिए कि क्या क्या चीज़ यहाँ पे मेंशन कर रखी है, एंड then आपको आगे उसमें बढ़ना है। क्वेश्चन में आपसे पीएमओ के बारे में कुछ कहा गया है कि पीएमओ के बारे में देखिए, आप चीज़ देखिए क्या क्या यहाँ पे दे रखी है, ठीक है। तो इसको रीड करिए एक बार क्या क्या यहाँ पे मेंशन है, और फिर देखिए क्वेश्चन को कि in it is a extra constitutional body headed by principal secretary to the prime minister. अब एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल तो है, अभी ये प्रिंसिपल सेक्रेटरी को हेड करता है, कौन करता है ये आप बताइए। सेकंड है कि it was introduced by the Indian government in 1951 under the allocation of business rules in India. अब ये ध्यान आप याद रखें कि जो आपका फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे ना, उनको जरूरत लगी थी कि पीएमओ होना चाहिए, ठीक है, तो उस टाइम से आप इसको लिंक करें, लेकिन एक टाइम दिया है इसको आपको 1951, यहाँ से वो चीज़ था, ये नहीं था, ये आपको यहाँ पे देखना है, ठीक है। तो 1951 से आप आइडिया लगा लेंगे, सेकंड स्टेटमेंट का आपको चल जाएगा। और एक आपका एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल तो थी थी क्योंकि इसमें कोई कॉन्स्टिट्यूशन में एक्ट वगैरह ला के इसको नहीं दिया था, ठीक है। तो ये चीज़ आपको मालूम होना चाहिए और यहाँ से आपको ये ऑप्शन देख लेना है और आगे इसमें आगे बढ़ना है। इसके अलावा फर्स्ट वाला आपको पता चलेगा एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल है, इस पर आगे, आगे चलते हैं हम सेकंड पे, सेकंड ऑप्शन भी ठीक है, सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं इसके 78 पे। In which of the following cases reserving the bill for the consideration of the president, ठीक है। तो प्रेसिडेंट वाले जो कुछ आपका यहाँ पे दिया है कि कौन से बिल को यहाँ पे रखा जा सकता है गवर्नर के द्वारा, ये चीज़ आपको यहाँ पे देखनी है। तो आपको स्टेटमेंट दी है तीन, यहाँ से आपको देखना है कि a bill passed by the state legislature that endanger the position of the state high court, तो ऐसा यदि होगा तो रख सकता है, सिंपल सी चीज़ है, यहाँ पे कोई बड़ी बात है नहीं। दूसरा है a bill is of ultra vires nature that is against the provisions of the constitution. तो आपसे पूछा है कि reserving the bill for the consideration of the president is an obligatory exercise of governor. अच्छा ठीक है, ये आपको यहाँ से देखना है, ठीक है। अब आगे देखिए यहाँ पे कि आ, पहला स्टेटमेंट है, आपको देख लिया, ये आपने देखा कि ये तो सही है आपका कि ऐसा जो है यदि आपकी पोजीशन जो है स्टेट हाई कोर्ट की उसको इंडेंजर कर रहा है तो वहाँ पे ऑब्लिगेशन वहाँ पे होती है कि भाई जो गवर्नर है वो बिल को वहाँ पे सेव कर लेगा, ठीक है। तो और कौन सी चीज़ें हैं वहाँ पे कि जहाँ पे गवर्नर रिजर्व कर सकता है, तो ये कुछ चीज़ आप देख लीजिए कि यदि कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन है ना, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन है, उनको यदि अल्ट्रावायर करता है, उनको यदि अगेंस्ट उनकी जाती है स्टेट लेजिस्लेचर, तो वहाँ पे गवर्नर रिजर्व रख सकता है। और कौन सी चीज़ है कि आपका डीपीएसपी वगैरह है, ठीक है, इनके अगेंस्ट यदि कोई काम चल रहा है, स्टेट लेजिस्लेचर यदि कोई कानून ला रही है तो उसके उसके उस जो बिल है उसको भी प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए रखा जा सकता है। इसके अलावा कंट्री का कोई लार्जर इंटरेस्ट होता है ना, तो वहाँ पे भी बिल को रिजर्व रखा जा सकता है प्रेसिडेंट के लिए गवर्नर के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा नेशनल इंपॉर्टेंस है, जैसे ऐसे कोई मैटर हो उसके लिए कोई लेजिस्लेशन ला रही है तो उसके लिए भी यहाँ पे गवर्नर जो है रख सकता है रिजर्व बिल को। इसके अलावा आपका जो आर्टिकल 31 ए जो है ना कॉन्स्टिट्यूशन का, जहाँ पे आपका प्रॉपर्टी वगैरह का एक आपका कंपलसरी एक्विजिशन की बात होती है 31 ए, तो वहाँ पे भी रिजर्व रखा जा सकता है, ठीक है। तो ये देखिए सेकंड ऑप्शन है आपका, सेकंड ऑप्शन से आपको लग रहा है कि भाई आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसके प्रोविजन जो है उनके यदि अल्ट्रावायर करता है तो यहाँ पे आपका वो भी रखा जाएगा, उसको रिजर्व रखा जाएगा। फर्स्ट वाला आपने देखा ही, a bill is dealing with compulsory acquisition of property under article 31 A of constitution. तो ये तीनों चीज़ें हैं, काफ़ी सारी चीज़ें आपने देखी, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का वॉल्यूशन हो रहा है, इसके अलावा आपका स्टेट हाई कोर्ट जो उसकी पोजीशन को इंडेंजर कर रहा है, इसके अलावा आपका कंट्री जो है उसके इंटरेस्ट को हैम्पर कर रहा है, या फिर आपका नेशनल इंटरेस्ट जो है, नेशनल इंपॉर्टेंस है उसको हैम्पर कर रहा है, या फिर आपका 31 ए जो है उसका कंपलसरी एक्विजिशन, तो वहाँ पे चीज़ें चल रहा है। तो इसके तीन ऑप्शन राइट होंगे, ऑप्शन इसका होगा सी। ठीक है, यहाँ से आप इसको हटा लें कि 78 का ऑप्शन जो है आपका डी यहाँ पे नहीं है, ना ही बी है, ना ही ए है, ऑप्शन है इसका सी, तीनों यहाँ पे सही है। और देखिए in the context of air independent propulsion A I P technology deployment in submarine, question को रीड कीजिए, इसका ऑप्शन लगाइए। अभी इस टेक्नोलॉजी में हम देखें ए आई पी में कि एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्शन जो है ये कैसे वर्क कर रहा है, तो इसमें आपको देखिए कि ए आई पी में आप देखिए पहला स्टेटमेंट दिया है कि technology enable non nuclear submarine. अब आप यदि आपने ये क्वेश्चन पढ़ रखा है, मतलब ये जो स्टेटमेंट है ए आई पी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड दोनों जो है ये पहले से आपने देख रखे हैं तो ठीक है, नहीं आता तो आपको मैं इसको सीधा सा बता देता हूँ कि आपका पी सेवेंटी फाइव आई नाम से जो प्रोजेक्ट चल रहा है ना सबमरीन्स बनाने का, ठीक है, ये एक इंडिजिनस प्रोजेक्ट है। दूसरा इसमें आपका जो है कि ये जो डीजल आपकी जो इंडियन नेवल सबमरीन जो है, ठीक है, इनको ए आई पी टेक्नोलॉजी से इनको लेस करना है, मतलब यहाँ पे आपका एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्शन होगा ताकि जो सबमरीन जो है ना ये डीप वाटर में भी जाएं और अपना जो वाटर में यदि चलती हैं ओशन वगैरह में, तो वहाँ पे नॉन न्यूक्लियर सबमरीन होने के बावजूद भी ये एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन है ना उसकी एब्सेंस में वर्क कर सके। ये इसका सीधा सीधा कंसेप्ट है। और इसकी वजह से अभी कोई फ्रेंच कंपनी ने डिनाई कर दिया था तो उस वजह से ये टेक्नोलॉजी न्यूज़ में थी। ठीक है, अब यहाँ से आप देख लीजिए पहला statement technology enable non nuclear, पहला स्टेटमेंट आपका राइट हो जाता है। और दूसरा है India is first country to world जिसने ऐसी टेक्नोलॉजी दी है, तो हमसे पहले रशिया वगैरह जो है वो काफ़ी कर, कर चुके कर चुके हैं। तो टेक्नोलॉजी वाले में इंडिया यदि कुछ करे तो स्पेस में थोड़ा बहुत कुछ नया कर सकता है, बाकी इन डिफेंस के सेक्टर में वगैरह में इंडिया नहीं कर पाया है अभी तक ज़्यादा कुछ। ठीक है, बाकी आप देखिए इसमें आगे क्वेश्चन नंबर 80 कि which of the following directive principle is based on liberal intellectual principle. ठीक है, तो लिबरल वाले आपको मालूम है कौन कौन से, तीन है कैटेगरी तो आपको मालूम है, एक तो नेहरूवियन है, एक आपका गांधीयन है, ठीक है, एक आपका लिबरल है। ये तीन कैटेगरी आपको मालूम होंगी कि कौन कौन सी कैटेगरी में कौन कौन से आर्टिकल आते हैं। तो ये आप, आप देख लीजिए 36 से 34 में स्टेटमेंट देखिए कौन सा आएगा। ऑर्गेनाइज विलेज पंचायत आपका गांधीयन हो जाएगा। इसके अलावा आपका protect improve environment and safeguard forest, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा लिबरल वाला। बाकी आपका equal pay for equal work वाला जो है ये आपका लिबरल में नहीं है। इसके अलावा आपका to promote equal justice and promote free legal aid to poor, ये भी आपका लिबरल में नहीं है।
ठीक है, तो ये आप यहाँ से देख लें कि कौन कौन सी चीज़ें किस किस में ऐड करी गई, कौन से आर्टिकल में पहले से थी या फिर आ, तीन कैटेगरी में कौन कौन सी में ये आती है। तो ये पॉइंट जो होते हैं आपको थोड़े से देखने होते हैं पहले से ही, आपने पहले से क्वेश्चन इसके बारे में कर रखा होगा। ठीक है, ये कैसे डीपीएसपी वगैरह जो है इसको यहाँ पे एक पॉइंट की तरह आपको एक तैयार करना होता है कि कैसे चीज़ें जो है वर्क कर रही है। अगला क्वेश्चन है आपका एटी फर्स्ट, एटी फर्स्ट क्वेश्चन में आपको देखना है कि in the context of freedom struggle who among the following was were the members of the committee that prepared Nehru report in 1928। 1928 में जो नेहरू रिपोर्ट आई इसमें कौन कौन लोग शामिल थे, ऐसा कुछ यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है। ठीक है, अब यहाँ पे आपको बताना है, यदि आपको मालूम है कि 1927 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने साइमन कमीशन लाई थी, तो साइमन कमीशन ने यहाँ पे रिकमेंडेशन कुछ दी थी, 1927 में वो आ गया था। ठीक है, तो उसको आना चाहिए था 1929 में, लेकिन उससे पहले इसको ला दिया। और उसको काम किया था कि आपका जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1919 वाला जो था उसके आ, क्या इंप्रूवमेंट हुई इंडिया में वो उसको बताना था। ठीक है, तो आपका लॉर्ड ब्रिकनहेड जो था सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, उसने यहाँ पे भेजा और उसमें कुछ काफ़ी सारी चीज़ें थी। तो वहाँ पे फिर इंडिया ने चैलेंज किया कि हम भी अपना कॉन्स्टिट्यूशन खुद बना सकते हैं। इसके लिए आपका मोतीलाल नेहरू की चेयरमैनशिप में आपकी कमेटी बनी। मेन चीज़ आपकी बनती है कि इसमें मेंबर कौन कौन थे, तो मेंबर्स आपको याद रखना है यहाँ पे कि तेज बहादुर सप्रू इसके मेंबर थे। इसके अलावा आपका अली इमाम थे, अली इमाम थे। इसके अलावा आपका एस कुरैशी नाम से है, ठीक है। इसके अलावा आपका सुभाष चंद्र बोस है, एम जी अनय है, एम आर जायकर है और आपका एन एम जोशी है, ठीक है, मंगल सिंह है। तो आपको एन एम जोशी याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा आपको एस कुरैशी याद रखना है और ये तेज बहादुर सप्रू है ये याद रखना है। इसके अलावा आपका सुभाष चंद्र बोस जो है ये आपको याद रखना है। तेज बहादुर सप्रू यहाँ पे है, सुभाष चंद्र बोस यहाँ पे है, ठीक है, ये आपको यहाँ से याद रखना है। एन एम जोशी यदि यहाँ पे होता तो आपको चल जाता। मदन मोहन मालवीय जो है वो इस कमेटी के हिस्से नहीं है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा पॉइंट जो है ना मालूम होना चाहिए। इसके अलावा यदि स्टेटमेंट आ जाता है कि इसमें इस टाइम पे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन थे, तो लॉर्ड बिर्कनहेड जो थे वह सेक्रेटरी ऑफ इंडिया थे, ठीक है, ब्रिटेन में। और इसके अलावा एक पॉइंट और आप याद रखें कि 1928 में जब ये रिपोर्ट आई तो इसने क्या क्या रिकमेंडेशन दी, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको मालूम होना चाहिए कि इसने डोमिनियन स्टेटस जो है उसने कहा कि सेल्फ गवर्निंग डोमिनियंस, ऐसा कुछ कंसेप्ट है ना, उसके बेसिस पे हमें देना चाहिए, ऐसी इसकी रिकमेंडेशन थी अगस्त 1928 में। और काफ़ी सारी चीज़ थी इसमें कि सेपरेट इलेक्टोरेट थी, उसको तो सपोर्ट करेगा ही नहीं, ठीक है, उसको तो रिजेक्ट करेगा। इसके अलावा आपका इसने कहा कि जॉइंट इलेक्टोरेट है वो आपका काम कर सकता है, इसके अलावा आपका लिंग्विस्टिक बेसिस पर आपके प्रोविंस बन सकते हैं, क्योंकि इसके बेसिस पर आपकी जो कांग्रेस की वर्किंग वर्किंग कमेटी जो थी ना, उसने जब बनी, ठीक है, फिफ्टीन मेंबर के डे टू डे वर्क के लिए, उसके बाद में जो आपके काम चल रहे थे कि भाई प्रोविंस में भी कांग्रेस की कमेटीज़ होनी चाहिए, तो वहाँ पे आपका लैंग्वेज बेसिस पे था। तो यहाँ पे प्रोविंसेज जो है ना वो लिंग्विस्टिक प्रोविंसेज ही होनी चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे फंडामेंटल राइट की बात करी गई थी, रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होनी चाहिए, गवर्नेंस होनी चाहिए सेंट्रल प्रोविंस लेवल पे, ठीक है। इसके अलावा आपका बताया इसने कि सेंटर पे जो है ना पार्लियामेंट वो 500 मेंबर की होनी चाहिए, जो हमारे बाद में कंसेप्ट माना गया, ठीक है। और आपका जो लोकसभा है वो 500 आपके जो प्लस मेंबर्स की जो है ना, और आपका राज्यसभा आपका 250 मेंबर की जो है, ये दोनों को मिला के आपके साढ़े सात सौ के आसपास जो बैठते हैं ना एमपी जो बैठते हैं, तो ये कंसेप्ट बाद में आया, इससे पहले जो आइडिया था ना वो यहाँ पे चल गया, ठीक है। इसके अलावा आपका कुछ और पॉइंट थे इसमें कि प्रोविंशियल काउंसिल जो है वो आपकी पाँच साल का टेन्योर उसका होना चाहिए, गवर्नर उसका हेड होना चाहिए। इसके अलावा जो उसको एक्ट करेगा एज ए एडवाइस, ये पॉइंट आपको थोड़ा सा मालूम होना चाहिए। इसके अलावा फुल प्रोटेक्शन होना चाहिए कल्चरल और रिलीजियस इंटरेस्ट जो है ना मुस्लिम्स के, ठीक है। तो मुस्लिम्स जो है रिलीजियस आपकी माइनॉरिटीज़ जो है उनका फुल कल्चरल और रिलीजियस प्रोटेक्शन इंटरेस्ट जो है उनके उनका प्रोटेक्शन होना चाहिए। और आपका जो है कंप्लीट डिसोसिएशन होना चाहिए स्टेट का रिलीजन से, मतलब रिलीजन का स्टेट से सेपरेशन, ठीक है। ये कहाँ पे होता है? ये यूएस वगैरह में चलता है। यहाँ पे इसने आइडियोलॉजी आपकी रख के खुद की और ये आइडिया यहाँ पे दिया था। तो डोमिनियन स्टेटस, सेपरेट इलेक्टोरेट का रिजेक्शन, लिंग्विस्टिक बेसिस पे प्रोविंसेस, इसके अलावा आपका 19 फंडामेंटल राइट का कुछ concept, responsible government centre province दोनों लेवल पर होनी चाहिए। और दो इसने और बात कही कि आपका काफ़ी बड़ी पार्लियामेंट होनी चाहिए जिसमें रिप्रेजेंटेशन हो, प्रोविंशियल काउंसिल जो है प्रोविंस में वो पाँच साल की होनी चाहिए, और फुल प्रोटेक्शन होना चाहिए कल्चर रिलीजियस का माइनॉरिटीज़ के लिए, ठीक है। और आपका रिलीजन से स्टेट को अलग होना चाहिए। तो ये सारी बातें यहाँ पे चल रही थी, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखें। इसके अलावा एक और याद रखें, इसमें जो तेज बहादुर सप्रू का नाम आया ना, तो यहाँ बात करें 1920 के बाद की बात है, मतलब 1923, 1920, 2023 के बीच में तेज बहादुर सप्रू जो थे ना वो आपके वायसराय की जो काउंसिल थी ना, वायसराय की काउंसिल, उसमें मेंबर रहे, ठीक है। और इन्होंने गांधी इरविन पैक्ट जो है उसको सॉल्व करने के लिए, मतलब गांधी इरविन पैक्ट लाने के लिए एज ए मीडिएटर काम किया था। तो ये आप थोड़ा सा पता होना चाहिए कि वायसराय काउंसिल के मेंबर भी रहे और आपका गांधी इरविन पैक्ट जो है उसमें कंक्लूजन पर आने के लिए वहाँ पे थोड़ी मदद करी थी, मीडिएशन किया था, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। इन्होंने पूना पैक्ट भी करवाया, तो ये जो ये जो मीडिएशन वाला काम है ना, इन्होंने बहुत बढ़िया किया, गांधी जी और गवर्नर हो चाहे गांधी जी या अंबेडकर हो, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। आगे चलें, काफ़ी इसमें डिस्कशन हो गया क्योंकि नेहरू रिपोर्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, इस वजह से हमने इतना टाइम यहाँ पे लगाया। 82 क्वेश्चन पर आप देखिए यहाँ पे क्या बात करनी है हमें। 82 क्वेश्चन है यहाँ पे, सिंपल सा देखिए, हमें ज़्यादा हम कुछ इसमें देखेंगे नहीं। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी जो है वो 1934 में यहाँ पे बनाई गई, ठीक है। तो इसमें आपसे पूछा है कि इसमें कौन कौन लोग थे, तो ये आपको सीधा से स्टेटमेंट देखिए आता है तो ठीक है, वरना अपना नोट्स उठाइए, इसको रिवाइज कीजिए, फिर से इस क्वेश्चन को क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए, तब तक वीडियो को पॉज कर दीजिए। अब देखिए इसमें मैं आपको सीधा सीधा बता देता हूँ इसमें कौन कौन मेंबर थे। तो इसमें देखिए चारों ऑप्शन जो है ना डॉक्टर संपूर्णानंद है, पुरुषोत्तम दास आपका जो त्रिकुम दास है, इसके अलावा कमला देवी चट्टोपाध्याय है और ई एम एस आपका नंबूदरी पाद जो है ना, ये चारों लोग इसके पार्ट थे। तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी कब बनी? 1934। ये दो पॉइंट आपको याद रखना, मतलब 1935 का जो एक्ट आया ना, उससे आपका कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी इससे पहले बन चुकी थी, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। और इसका प्रेसिडेंट और ये कौन थे, तो आप यहाँ देखिए इसके प्रेसिडेंट जो थे ना, इसके ऊपर पहले क्वेश्चन आ चुका है। तो यहाँ पे आपका जो नरेंद्र दास, नरेंद्र देव है वो है ना, नरेंद्र देव, आचार्य नरेंद्र देव बोलते हैं, वो इनके इस चीज़ के जो ये है ना आपका कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी, इसके हेड रहे, मतलब प्रेसिडेंट रहे। जबकि आपका जो जेपी नारायण जो है, जेपी नारायण इसके जनरल सेक्रेटरी रहे। ये पॉइंट थोड़ा सा आप याद रखें, ठीक है। इसके अलावा और भी इसमें काफ़ी सारे जॉइंट सेक्रेटरीज वगैरह रहे, मीनू मसानी है, मोहनलाल गौतम है, एन जी गोरे है। इसके अलावा ये जो और मेंबर है सब आपके सामने दे रखे हैं। इसमें एक राम मनोहर लोहिया थे ना, ये भी सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े हुए थे। अच्युत पटवर्धन है, ये भी इससे लिंक थे। डॉक्टर संपूर्णानंद है, अशोक मेहता है, ठीक है, ये इसमें शामिल थे। इसके अलावा आपके सामने जो दे रखे ना, ये सब इसमें शामिल थे। एक पॉइंट और याद रखें आपका, वो है पी वाई देशपांडे, ठीक है। और इसके अलावा यूसुफ मेहरअली, ऐसा कुछ नाम और है, यूसुफ मेहरअली। इतने सारे मैंने आपको नाम बताए, याद जितने रह जाए उतना ठीक है, बस आप याद रखना, इनको लिंक कर लेना, सोशलिज्म से रिलेटेड इनको कर लेना। तो संपूर्णानंद है, ये हो जाएगा, नारायण देव है, और आपका जेपी नारायण है, और आपका ये जो है एक एन एम जोशी है, और ये देश पांडे है, ठीक है। इसके अलावा पुरुषोत्तम दास, त्रिकुम दास है, कमलादेवी चट्टोपाध्याय है, इनको सोशलिज्म से आप लिंक कर लेना। इसके अलावा राम मनोहर लोहिया को आप कर ही सकते हैं, अच्युत पटवर्धन को आप कर सकते हैं, और अशोक मेहता को आप कर सकते हैं। इतना आप यहाँ से करके बेसिक चल सकते हैं, क्योंकि सोशलिस्ट पार्टी जो है ना, ये काफ़ी रोल प्ले करती है पार्टियाँ बनने में, इलेक्शन लड़ने में आफ्टर इंडिपेंडेंस। चार ऑप्शन इसके राइट है, आपको सिंपली आंसर चाहिए था तो आपको मिल गया है यहाँ से। 83 क्वेश्चन में चलिए, ये reference to the mission Shukrayaan. अब शुक्रयान आपको मालूम है, शुक्रयान वीनस के लिए ये होगा। अब इसमें आपको यदि इन्फॉर्मेशन पहले से आती है तो आप यहाँ से क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से नहीं मिलेगी। इसरो ने अभी ये करना है क्योंकि हिंदी में है ना नाम, तो आप समझ सकते हैं इसरो ने जारी किया होगा। तो आप पूछा है कि it is the first orbiter mission to Venus sent by India, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट आपका राइट है कि फर्स्ट ऑर्बिटल मिशन है वीनस के लिए इंडिया का। और दूसरा है आपका it aim to study the surface and atmosphere. तो सीधी सी बात है, सरफेस एटमॉस्फेयर के अलावा और क्या स्टडी करेंगे हम, जब स्टार्ट ही हमने काम किया है तो सबसे पहले यही स्टडी करेंगे। तो ये दो चीज़ आपको यहाँ से पता होना चाहिए, ठीक है। ये जो पहला स्टेटमेंट है ना, ये थोड़ा सा काम का है कि फर्स्ट ऑर्बिटर मिशन है वीनस के लिए इंडिया के, क्योंकि इससे पहले हमने ना इतना कुछ काम किया नहीं है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा बेसिक इसके बारे में मालूम होना चाहिए था।
क्वेश्चन है आपका 84, यहाँ पे आपको देखना है कि with reference to unique land parcel identification वाला क्वेश्चन है, तो इसको आपको यहाँ से देखना है आ, कि इसमें क्या क्या चीज़ें यहाँ से पूछी हैं। आपसे कहा है कि विद रेफरेंस टू इस यू एन लिप जो आपका है unique land parcel identification number, यहाँ पे आपसे एक 14 डिजिट आइडेंटिफिकेशन नंबर की बात करिए कि ये है आपका, और geo coordinate of the land parcel वगैरह ऐसी बात की गई है यहाँ पे, और पूछा है कि ऐसा जो है किस प्रोग्राम के अंदर चल रहा है, कब से चल रहा है। अभी जो क्वेश्चन आपसे पुट किया है ना, ये आपका, एक सेकेंड, ये जो आपसे क्वेश्चन पुट किया है यहाँ पे आपको चीज़ देखनी है कि ये 14 डिजिट आइडेंटिफिकेशन नंबर है, ये आपको सीधा सा पॉइंट यहाँ से मालूम करना है। एक तो, एक दूसरा ये आपका जो पार्सल नंबर जो है ना, ये आपका एक अल्फा न्यूमेरिक है, ठीक है, अल्फा न्यूमेरिक है। इसके अलावा 2008 से जो प्रोग्राम चल रहा है ना, D I L R M P, जिसको बोलते हैं digital land India land record modernisation programme, इसके अंदर ये चल रहा है, ठीक है। लेकिन आपका मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर नहीं है, ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है, उसके अंदर ये चल रहा है, ठीक है। तो ये आपका यहाँ से क्वेश्चन इसको काट दें। इसके अलावा आपका ये जो प्रोग्राम है ये स्कीम के फॉर्म में 2021 से चल रहा है, जो अभी गवर्नमेंट है करंट वाली, इसने इसको चालू किया है। 14 डिजिट है, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट। ये कर एक पॉइंट और याद रखना, लैंड डिस्प्यूट वगैरह से ड्रास्टिकली कम हुए, तो ऐसा स्टेटमेंट यदि आता है ना तो आपको थोड़ा सा उसको मालूम रखना है कि हाँ ऐसी चीज़ें भी वहाँ पे चल रही हैं। इसके अलावा with reference to independence of the election commission of India, यहाँ पे आपको देखना है कि इसमें आपसे जो चीज़ें पूछी गई हैं उसमें तीन स्टेटमेंट से आपको कौन सा इसमें स्टेटमेंट राइट लगता है। तो यहाँ पे पूछा है कि chief election commissioner is provided with security of tenure, ठीक है। इसके अलावा है आपका the service condition of the chief election commissioner can not be vary to his disadvantage. Third आपका the constitution has debarred the retiring election commissioner from any further appointment by the government, ठीक है। तो दोबारा उनको अपॉइंटमेंट दे सकते हैं, इसके ऊपर तो डिस्प्यूट चल ही रहा था ना कि उनको भाई नहीं देना है और उनको डिबार करना चाहिए, इसके ऊपर मैटर वहाँ पे चल रहा था। तो यहाँ पे अभी तक ये वाला प्रोविजन है ना, यहाँ पे अभी तक नहीं लागू हुआ है। इससे पहले वाले हैं कि हाँ चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है, अब यहाँ से थर्ड वाला हटाएंगे तो थर्ड वाले ये हट जाएगा, ये हट जाएगा, ठीक है। और लास्ट वाले ऑप्शन में आपका क्या है, वन ओनली, तो आपका वन ओनली क्या टू भी आपको राइट लग रहा है। तो यहाँ से आप देखिए सर्विस कंडीशन जो है वो लग ज़्यादातर जितनी भी ऑफिस है ना जो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है, उनको उनके डिसएडवांटेज के लिए जब तक उनका अपॉइंटमेंट हुआ है तब से लेकर रिटायरमेंट तक उनको कम नहीं कर सकते, ठीक है। ये आपको पॉइंट याद होना चाहिए। तो बाकी सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर यहाँ पे दी गई है, ठीक है, क्योंकि इसमें कहा गया ना कि जब वो बनते हैं उसके बाद तक जब तक डिसाइड करे, ठीक है, तब तक वो चीज़ें है ना आपकी सिक्योरिटी उनकी टेन्योर की वहाँ पे रहेगी। तो ये चीज़ें आपकी पहले से चल रही है। आर्टिकल 324 है, इसमें मेंशन किया गया है, ठीक है। इसके अलावा कैग है, यूपीएससी है, ऐसी जो है संस्थाएं जो है इनको बोलते हैं बुलवर्क, ठीक है, bulwark of Indian democracy, CAG है, यूपीएससी है, स्टेट के कमीशन है, इनके बारे में वहाँ पे चीज़ें की गई है। तो चीफ इलेक्शन कमीशन को सिक्योरिटी टेन्योर दिया गया है और इनको सुप्रीम कोर्ट का जो जज होते हैं उनके जैसे उनका वहाँ सीट से रिमूवल होता है, ऐसे ही आपके जो इलेक्शन कमिश्नर जो है चीफ उसका यहाँ से होता है। ठीक है, तो ये आप थोड़ा सा याद रखें, मिसबिहेवियर या इनकैपेसिटी है इसके ग्राउंड पे ही उनको वहाँ से रिमूव किया जा सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये ज़रूरत नहीं है कि भाई प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट यहाँ पे ज़रूरत नहीं होता है। ये पॉइंट कई बार दिया जाता है कि प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट वहाँ पे ज़रूरी होता है, तो उसको आप वहाँ से हटा दें। और सर्विस कंडीशन जो है वो वेरी नहीं की जा सकती। तो ये पॉइंट आपको यहाँ से थोड़ा सा मालूम होना चाहिए था। इसके अलावा और क्या चीज़ें हैं कि यहाँ पे देखो, एक तो कॉन्स्टिट्यूशन में क्वालिफिकेशन मेंशन नहीं है, ये क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, ठीक है, ये मेंशन नहीं है। लीगल है, एजुकेशनल है, एडमिनिस्ट्रेटिव है, जुडिशियल है, कैसी भी क्वालिफिकेशन वहाँ पे मेंशन नहीं की गई है। इसके अलावा क्या टर्म है, कितनी रहेगी, कि जो आपके मेंबर है ना इलेक्शन कमीशन के, उनकी कोई टर्म वहाँ पे डिफाइन नहीं की है। बस हाँ, उनको बनाया गया है तो उनको जितने टाइम तक के लिए बनाया गया है तो वहाँ पे उसकी सिक्योरिटी आपकी रहेगी, बाकी वहाँ पे और चीज़ें वहाँ पे नहीं रखी गई है। ठीक है, तो ये चीज़ वहाँ पे आपको ये पॉइंट भी याद रखना है। तो इलेक्शन कमीशन के बारे में ये पॉइंट कई कई बार क्वेश्चंस आपके वहाँ पे बनते हैं। ठीक है, इसके अलावा आपका आ, ये मानते हैं आप, ये आपको मालूम है तीन मेंबर के भी ये बॉडी है करंट में, और अपॉइंटमेंट आपका प्रेसिडेंट करते हैं। इसके अलावा जो प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन पे, चीफ इलेक्शन कमीशन की रिकमेंडेशन पे अदर इलेक्शन कमीशन को भी हटाया जा सकता है, प्रेसिडेंट उनको हटा देता है। ठीक है, और जो इलेक्शन कमिश्नर है अदर, ये कॉन्स्टिट्यूशन मेंशन है कि जब नीड होगी तो प्रेसिडेंट है वो डिसाइड कर सकता है कि कितने आपके इलेक्शन कमिश्नर्स वहाँ पे होंगे। इसके अलावा कंडीशन जो है, कंडीशन क्या है आपका कि ये जो है आपका वेरी नहीं की जा सकती। इसके अलावा आपका जो रेजिग्नेशन है वो किसको देंगे, ये प्रेसिडेंट को ही देंगे। रूमल का तरीका मैंने आपको बताया, तरीका अभी बताया मैंने आपको। इसके अलावा आपका एम्प्लॉयमेंट जो है वो फर्दर एम्प्लॉयमेंट अभी तक अलाउ है, बाकी और जो चीज़ें हैं ना वो अभी तक ये अभी क्लियर नहीं की गई है। तो ये क्वेश्चन जब तक आपका बना है तब तक ये चीज़ें चल रही है। अभी इसके बनाने के लिए एक सिलेक्शन कमेटी जो बनाई गई थी, ठीक है, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट की जो सीजीआई है उनको वहाँ पे इंक्लूड किया गया। तो ऐसी चीज़ें चलती रहती है, आप थोड़ा सा उनको अपडेट करते रहेंगे तो चीज़ें आपकी कंप्लीट हो जाएंगी। ठीक है, तो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए था। एक चीज़ और आप कि जो अदर इलेक्शन कमिश्नर जो होते हैं ना, या फिर रीजनल कमिश्नर जो है, ठीक है, वो सिर्फ रिकमेंडेशन जो है ना चीफ इलेक्शन कमिश्नर की, उसी के बेसिस पे हटाया जा सकता है। तो या तो वो रीजनल इलेक्शन कमिश्नर हो या फिर आपका अदर इलेक्शन कमिश्नर हो, ये दो पॉइंट आपको अलग से याद रखने थे। कौन सा, एक तो लीगल आपकी जो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है क्वालिफिकेशन, दूसरा आपका रिकमेंडेशन पे ही हटाया जा सकता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर की। बाकी टेन्योर आपका जो है, टर्म जो है कितनी है ये फिक्स नहीं है। इसके अलावा आपका जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है ये प्रोवाइड किया जाएगा सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर के साथ में, ये चीज़ आपको पहले से मैंने बता रखी है। ठीक है, तो ये आप यहाँ से चीज़ों को कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे हम, तो वो है आपका कि सिक्सटी आपका एटी सिक्स क्वेश्चन है, क्वेश्चन आप रीड कीजिए कि with reference to the Indus water treaty, Indus water treaty news में थी, ठीक है, तो उस पर आपको यहाँ पे क्वेश्चन बना है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखें कि इसमें क्या पूछा है आपसे कि as per the treaty the water of river Sutlej, Beas and Ravi are available. तो नीचे वाली जो तीन रिवर है ना उनका पानी तो इंडिया को यूज़ होगा, ठीक है, तो ये पाकिस्तान यहाँ पे गलत लिख दिया, बाकी ऊपर वाली जो है इंडस सी वाली जो है आपका जो झेलम है, ठीक है, आपकी चेनाब है और आपका इंडस हो गया, ठीक है, झेलम चेनाब, बाकी रावी ब्यास सतलज जो है वो इंडिया उनका यूज़ करेगा एटी परसेंट, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट पाकिस्तान को जाएगा, जबकि ऊपर वाली तीन है उनका एटी परसेंट पाकिस्तान को जाएगा, ट्वेंटी परसेंट आपका इंडिया यूज़ करेगा। ये चीज़ आपकी वहाँ से होती है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट आप यहाँ से हटा सकते हैं। इसके अलावा treaty provide for a permanent Indus commission headed by two officers each from India and Pakistan. अभी थोड़ा सा स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछ लिया तो ये आपका स्टेटमेंट राइट है, क्योंकि परमानेंट होगा, ठीक है, और शायद उनकी एनुअल मीटिंग्स होती हैं और हेडेड होगा, एक वहाँ से आपका यहाँ से कमीशन में मेंबर आएगा, एक यहाँ से होगा, ठीक है। नाइनटीन सिक्सटी वाली ट्रीटी है और आपका इक्विटेबल शेयर की बात की जाती है वाटर की, ठीक है, तो ये आपको थोड़ा सा पॉइंट यहाँ पे मालूम होना चाहिए। इसके साथ में आपका जो वर्ल्ड बैंक जो था ना, यहाँ पे मीडिएटर की तरह इसने काम यहाँ पे किया था, ठीक है, तो ये आप ध्यान रखें क्या क्या चीज़ें चल रही हैं। और इसके अलावा आपका तीन रिवर मैंने आपको बताई, तीन ऊपर वाली, तीन आपकी नीचे वाली इंडस वाटर सिस्टम की, तो ये आपकी यहाँ से चीज़ें हुई। और एक एक चीज़ और याद रखना, जो इसमें व्यास जो रिवर है ना, यही सिर्फ इंडिया के अंदर जो आपकी इंडिया की जो टेरिटरी है ना, इसके अंदर सतलज में मिलती है, बाकी और सब रिवर जो है ना वो इंडिया के बाहर जाके मिलती है। झेलम जो है ऊपर से चेनाब आके मिलती है, जबकि रावी जो है वो नीचे से आपका जो चेनाब उसमें जाके मिलती है, और ये फिर आगे जाके आपका सतलज में मिल जाती है, और सतलज जो है वो आपकी इंडस में मिल जाती है। तो सिर्फ एक रिवर है, ये ध्यान रखना, जो इंडिया में मिलती है, बाकी जितनी भी है आपकी वो बाहर जाके इंडस में मिलती है। और एक और चीज़ याद रखना कि जितनी भी इसकी ट्रिब्यूटरी है तो उसमें सतलज अकेली है जो किसी और में मिक्स नहीं होती है, वो सीधा इंडस में जाके मिलती है। इस पर पीवाईक्यू में भी क्वेश्चन पुट हुआ था। ऑप्शन आपको पता चल गया, फर्स्ट रॉन्ग है, सेकंड राइट है। आगे चलते हैं क्वेश्चन पे आपका कि एटी सेवन पे कि with reference to the fundamental duties, fundamental duty पे ऊपर क्वेश्चन है, कंसिडर करना है कि they did not form part of original constitution. तो ओरिजिनल में तो ये थी नहीं, आपका फिफ्टी वन ए में इनको जोड़ा गया था स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन पे। सेवेंटी फोर के आपका जो सेवेंटी सिक्स में आपका आर्टिकल आया था फिफ्टी वन ए आपका फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या है कि एक तो ये दिया है, इसके अलावा to safeguard public property is a fundamental duty of citizen. तो यदि आपने अच्छे से पढ़ रखा है तो आपको मालूम है कि आपकी जो इलेवन फंडामेंटल ड्यूटी है, टेन ओरिजिनल थी, एक और बाद में एटी सिक्स अमेंडमेंट से राइट टू एजुकेशन आपका जो था ना सिक्स से फोर्टीन तक रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी पेरेंट्स या गार्डियन गार्जियन की, तो आपको बाद में जोड़ा गया था। तो ये दोनों स्टेटमेंट आपके यहाँ से सिंपल से थे, राइट थे, आपको यहाँ पे दे रखे थे।
ठीक है। और इसमें कौन कौन से हैं कौन कौन से नहीं है, तो आपने यदि पहले से देख रखे हैं तो बहुत बेहतर है। यदि आपको मैं एक बार बोल दूं तो आप आ, मैंने सामने ओपन किया हुआ है, आपको मैं बता देता हूँ कौन कौन सी चीज़ें हैं यहाँ पे। तो आपका देखिए एक तो कि आपका कॉन्स्टिट्यूशन है, ए में बोल देता हूँ आपको, यहाँ से सुन लें आप कि आपका कॉन्स्टिट्यूशन है, इसका अबाइड करना है इससे। इसके अलावा आपका आइडियल्स और इंस्टीट्यूशंस जो हैं इनको यहाँ पे आपको रेस्पेक्ट करना है। नेशनल फ्लैग है, ठीक है, नेशनल एंथम है, आइडियल्स इंस्टीट्यूशन, इनकी रेस्पेक्ट करना है। बी में आपका क्या कहा गया है, बी में आपका कहा गया है कि आपको चेरिश करना है, फॉलो करना है आपका नोबल आइडियल्स, ठीक है, जिसने आपके नेशनल स्ट्रगल और फ्रीडम को यहाँ से इंस्पायर किया था। सी में आपके मेंशन है यहाँ पे कि सोवरेनिटी, यूनिटी और इंटीग्रिटी, जिसमें यूनिटी और इंटीग्रिटी आपका शायद बाद में इसमें जोड़ा गया था, ठीक है। तो अपहोल्ड करना है, प्रोटेक्ट करना है सोवरेनिटी, यूनिटी एंड इंटीग्रिटी। इसके अलावा आ, नहीं, ये तो इसमें आ, क्योंकि चीज़ें बाद में जोड़ी गई थी ना, तो इसमें अमेंडमेंट नहीं था। ये सोवरेनिटी इंटीग्रिटी जो आपका प्रियम्बल जो है ना वहाँ पे बाद में जोड़ा गया था, यूनिटी और इंटीग्रिटी, ठीक है। सोवरेनिटी भी बाद में जोड़ा गया था क्योंकि एसडीआर था ना, सोवरेन डेमोक्रेटिक और आपका रिपब्लिक जो है सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, ये भी, ठीक है। तो आपको ये पहले से था, सोवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक पहले से था, और आपका जो सोशलिस्ट वगैरह जो था ना ये बाद में चीज़ें उसमें जोड़ी गई थी, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा पॉइंट होगा ध्यान रखने वाला। और डी में इसमें पॉइंट है कि जब भी डिफेंड करने की जरूरत पड़ेगी कंट्री को तो रेंडर करेंगे नेशनल सर्विस को। ई में है कि आपका हारमोनी और स्पिरिट जो है कॉमन ब्रदरहुड की उसको प्रमोट करना है और रिनाउंस करना है ऐसी प्रैक्टिसेस जो डेरोगेटरी है वुमन के लिए। तो वुमन के लिए भी इसमें पॉइंट है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसकी इलेवन ए के क्लॉज एफ में, इलेवन ए ए के क्लॉज ई में ही है ये, ठीक है। एफ में आपका है कि रिच हेरिटेज जो है कंपोजिट कल्चर की उसकी वैल्यू करना है, प्रिजर्व करना है। जबकि जी में आपकी बात करी गई है, जी जो है इसका पॉइंट, उसमें कहा गया है कि नेचुरल इन्वायरमेंट को इंप्रूव करना है, प्रोटेक्ट करना है, जिसमें आपको याद रखना है फ्लो, F L W, F से मतलब फॉरेस्ट, एल से आपका है रिवर, एफ एल से है आपका लेक, ठीक है, डब्ल्यू से आपका वाइल्ड लाइफ, ठीक है, और आर जो है ना फ्लावर, are में आपका है रिवर, तो F L W R, forest, lake, wild life और आपका रिवर। इन चीज़ों को थोड़ा सा मालूम आपको होना चाहिए कि क्या क्या चीज़ों के यहाँ पे बात करी गई थी प्रोटेक्ट इंप्रूव करने के लिए। इसके अलावा आपका लिविंग क्रीचर्स जो है उनके लिए कंपेशन रखना है, ठीक है। तो यदि आएगा आपका कि आपका जो एनिमल्स के लिए क्रूएल्टी होती है तो उसमें आपका डीपीएसपी है नहीं है, तो ये भी है यहाँ पे। इसके अलावा और पॉइंट जो है ना यहाँ पे वो ये है कि आप पब्लिक प्रॉपर्टी जो है उसकी सेफगार्ड करेंगे और वॉयलेंस से एब्जर करेंगे, मतलब वॉयलेंस आप नहीं रखेंगे। तो ये बहुत सारे पॉइंट जो है आपको मिल जाते हैं यहाँ से देखने के लिए। इसके अलावा जे में लिखा हुआ है कि आप एक्सीलेंस के लिए स्ट्राइव करेंगे, इंडिविजुअल कलेक्टिव एक्टिविटी जो है उनके लिए काम करेंगे और नेशन को कॉन्स्टेंटली राइज करेंगे हाई लेवल पे। तो पॉइंट जो थे अभी तक मैंने डिस्कस कर लिए, और के वाला जो था वो आपका लास्ट में जोड़ा गया कि पेरेंट और गार्जियन की आप प्रोवाइड करेंगे एजुकेशन की अपॉर्चुनिटी चाइल्ड के लिए छः से चौदह साल के बच्चों के लिए। ये जो जोड़ा गया आपका ये एटी सिक्स अमेंडमेंट दो हज़ार दो में जोड़ा गया। बाकी फिफ्टी वन ए जो आपका ये आपका PART-4 ए में जोड़ा गया, आर्टिकल फिफ्टी वन ए ये आपका सेवेंटी सिक्स में जोड़ा गया, ठीक है। तो ये चीज़ें थी जो मैंने आपको यहाँ पे बता दी और आपकी ये डीपीएसपी भी सही तैयार हो गई होंगी।
आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 88 पे। तो विच ऑफ द फॉलोइंग आपसे पूछा है कि राजा राम मोहन राय के बारे में स्टेटमेंट कौन सा यहाँ पे राइट है। तो आप देख लीजिए कौन सा राइट है यहाँ पे कि ही एस्टेब्लिश्ड नॉट करेक्ट पूछा ना, तो एक यहाँ पे रॉन्ग है, तो आपको ये देखना है कौन सा यहाँ पे रॉन्ग है। तो यहाँ से आप देखिए कि he establish the society for the acquisition of general knowledge, help disseminate knowledge about the condition of the country, ठीक है। तो एक तो ये है। इसके अलावा है आपका कि he brought and journalist in Bengali, Hindi, English and Persian, तो ये आपका राइट है, चारों में ये लाए थे। इसके अलावा he supported David Harris effort in founding Hindu college eighteen seven eighteen seventeen, ये भी सही है। He establish Vedanta college where, तो वेदांत कॉलेज आपका कहाँ था, 1825 के आसपास वेदांत कॉलेज आपका बनाया गया था, ठीक है। इसके अलावा ये आपका स्टेटमेंट राइट है, वेदांत कॉलेज बनाया, कोर्सेज बहुत इंडियन एंड आपका वेस्टर्न है, इनके सोशल और फिजिकल साइंस के दिए गए थे। तो आपका फर्स्ट स्टेटमेंट है ना कि he establish society for acquisition of general knowledge to help disseminate knowledge about the condition of the country, तो ऐसा कुछ काम इन्होंने यहाँ पे नहीं किया था। बाकी आपकी जो ओरिजिनल एजुकेशन जो है ना उनके बारे में उन्होंने बात करी थी कि हाँ ऐसी चीज़ें यहाँ पे की जाएंगी, ठीक है। बाकी बुक्स का नाम यदि याद रखें आप तो प्रिसेप्ट ऑफ जीसस वगैरह है जो 1820 में आई थी, ठीक है। इसके अलावा आपका आ, इन्होंने ब्रह्म समाज बनाया, ब्रह्म समाज 1828 में, ठीक है, 1828 में बनाया। तो आप ध्यान रखना जब आपका वेदांत कॉलेज बनाया ना 1825 में, तो इसके 3 साल बाद में बनाया था 1828 में। एक इन्होंने 1815 में आत्मीय सभा बनाई थी, आत्मीय सभा, तो इसके 2 साल बाद में 1817 में आपका हिंदू कॉलेज बनाया था, हिंदू कॉलेज, ठीक है। तो ये ध्यान रखें 1815 में आत्मा से ये हिंदू थे, और दूसरा आपको इधर से इसको ले, ऐसे लिंक कर लेना है कि वेदांत से इन्होंने क्या बनाया, जो आपका है वेदांत कॉलेज जो है ना ये बनाया ब्रह्म समाज से। तो ब्रह्म ब्रह्मा जो है उसको वेद वगैरह से कनेक्ट कर ले, इधर आत्मा को जो है हिंदू से कनेक्ट कर ले, तो 1815 17 और आपका ब्रह्मा और आपका कॉलेज, ठीक है, वेदांत वाला, यहाँ पे चीज़ें चल जाएंगी, ठीक है। तो इसके अलावा ये आपका क्वेश्चन यहाँ से हो गया, बाकी चीज़ें आप अपने नोट्स में उठाएं और वहाँ से रिवाइज करें, आपकी चीज़ें यहाँ से ईजिली हो जाएंगी। इसके अलावा इन्होंने क्या है कि आपका पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे, इन्होंने काफ़ी सारे काम किए थे, वेदांत कॉलेज वगैरह बना दिया। और इसके अलावा 1838 में इन्होंने एक सोसाइटी फॉर एक्विजिशन ऐसा कुछ किया था, ठीक है। तो इसको स्टेटमेंट को एक बार ढंग से रीड करना, इसमें कुछ पॉइंट है जो मिस है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन मैगजीन में तो गलत था, लेकिन आप एक बार इसका ऑप्शन देखना क्या इसमें राइट हो सकता है, ठीक है। ये मैं क्वेश्चन आपके लिए छोड़ता हूँ। आगे तीन स्टेटमेंट जो है ना बी, सी और डी, ये तो आपके यहाँ पे लगभग राइट है कि इन लैंग्वेज में इन्होंने काम किया था, ठीक है। इसके अलावा क्वेश्चन चलते आगे 89 पे।
तो यहाँ पे आप देखें 89 में कि with reference to the police commissioner commissionerate system, ठीक है, तो काफ़ी सारे पुलिस कमिश्नरेट अभी यूपी में बनाई गई थी, तो यहाँ पे आपसे पूछा है कि आपको स्टेटमेंट यहाँ पे देखना है और फिर बताना है कि कैसे कैसे काम चलता है। तो ड्यूल कमांड सिस्टम जो है ना, इसको आप कह सकते हैं कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का या एसपी का जो होता है वहाँ पे इसको कम करने के लिए, ठीक है, आपके जो कमिश्नर होते हैं उनको पावर दी जाती है। तो under the system the police commissioners share power and responsibility in district with the district magistrate. तो कमिश्नरेट सिस्टम में ऐसा नहीं होता, कमिश्नरेट सिस्टम में जो पावर है ना डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की वो आपकी कमिश्नर को ही दे दी जाती है, तो ये वाला गलत हो जाएगा। जबकि it confer magistrate power to the officer of the commissioner, तो ये स्टेटमेंट दोनों अपोजिट दे रखे हैं, तो सीधा सा आप समझ सकते हैं कि सेकंड वाला जो है आपका ये राइट होगा। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपकी यहाँ से हो जाएगी। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 90 पे कि which of the following is not correct with reference to the government of India 1919। Statement यदि आपने पढ़े होंगे और ये आपका एक्ट आपने पढ़ रखा है, स्टेटमेंट यदि आपने ये पढ़े हुए हैं अभी, तो आप यहाँ से लगा सकते हैं कि कौन सा यहाँ पे राइट नहीं है। सिंपल सा क्वेश्चन है, आप यहाँ से खुद देख लें कि कौन सा यहाँ पे गलत है। ठीक है, तो स्टेटमेंट आपका डी है जो यहाँ पे रॉन्ग है, बाकी आप इसको क्वेश्चन को ढंग से पढ़ लें तो आराम से क्वेश्चन आपसे हो सकता है। ठीक है, बाइकैमरलिज्म इन्होंने लाए फर्स्ट टाइम सेंटर पे, ये भी सही है। Introduce direct election for provincial council, ये भी सही है। इट, ये ध्यान सुनना, direct election for the provincial council, ठीक है, तो प्रोविंस में जो काउंसिल थी ना उसके लिए डायरेक्ट इलेक्शन ये इन्होंने अभी इंट्रोड्यूस किया था। ठीक है, इसके अलावा आपका it provided for the establishment of a public service commission, ठीक है, तो ऐसी चीज़ें भी यहाँ पे चल रही थी। तो आपका लास्ट वाला जो है कि भाई it made provision for the payment of secretary of state from India out of India exchequer, ये पहले से चल रहा था, यहाँ से नहीं आया था। ठीक है, ये आप थोड़ा सा पता करें। बाकी 91 क्वेश्चन में चले, with reference to the preamble of the constitution consider करना है स्टेटमेंट को, और वो क्या क्या चीज़ें यहाँ पे दे रखी हैं वो देख लीजिए कि it is based on the objective resolution drafted by Jawaharlal Nehru, तो ये आपको पता है उस टाइम पे ऐसा कुछ चल रहा था पहले से ही। ठीक है, तो उसके बेसिस पे ही, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन बेसिस पे ही इसको ड्राफ्ट किया गया था। ठीक है, इसके अलावा it contains the date of enforcement, तो इन्फोर्समेंट की डेट है ना, डेट इसमें नहीं है, वो आपका शायद आर्टिकल 395 है ना, वहाँ पे है। ठीक है, तो ये आपको यहाँ से रखना है कि डेट ऑफ इन्फोर्समेंट यहाँ पे नहीं है। ठीक है, इसके अलावा आपका डेट ऑफ इन्फोर्समेंट जो है वो 26 जनवरी 1950 है। ठीक है, वो यहाँ पे नहीं है, जबकि इसको अडॉप्ट करने की जो है ना 26 नवंबर 1949 ये यहाँ पे मेंशन है। तो ये दो पॉइंट आपको पता होना चाहिए था कि जवाहरलाल नेहरू वाली बात और आपका डेट ऑफ इन्फोर्समेंट के अलावा ये तो यहाँ पे नहीं है, लेकिन आपका जो डेट ऑफ आपका कह सकते हैं कि एडोप्टेशन जो है ना, अडॉप्शन जो है ना, इसकी बात यहाँ पे की गई। इसके अलावा it declares India to be a sovereign socialist, अब इतनी सारी बातें नहीं है, वो सिर्फ एस डी आर थी, पिछले वाले क्वेश्चन में बात किया था सोवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। इसके अलावा बाकी चीज़ें आपकी 1976 में ऐड करी गई। तो यहाँ से क्वेश्चन आपका राइट यहाँ पे हो जाता है। ठीक है, तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखें। नाइन्टी सेकेंड क्वेश्चन पे चलें, बात करता है ninety seven ninety two question, C M F आपका कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेज है।
इसके बारे में बात करिए, यदि आपने पहले से कर रखा है तो आप इसको समझ सकते हैं, अदरवाइज आप इसको स्किप ही करेंगे। एक बार तो भी रीड कर लें इसको कि क्या इसमें मेंशन है। तो आपसे कहा है, मैं आपको बताऊं इसमें कि इट एम इसने कहा है कि अपहोल्ड करने के लिए रूल्स बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर, तो ये तो होता ही होता है, सीधा सा हर चीज़ में चलेगा, by countering illicit non state actor on the high seas. ठीक है, अब ये इसका मैंडेट है, तो ये पहला स्टेटमेंट इसका राइट है, ये आपको मैं बता दूं क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम हमें नहीं खर्च करना है। The member nation of the C M F are not bound by fix political and military mandate. ठीक है, तब ये हाई सीज के लिए किया है, नॉन स्टेट एक्टर से काउंटर करने के लिए। यदि स्टेट एक्टर होते ना तब तो वहाँ पे चीज़ें हो सकती है कि बाउंडिंग, जो बाइंडिंग है वो वहाँ पे नहीं हो चीज़ें, लेकिन जब नॉन स्टेट एक्टर है ना तो वहाँ पे चीज़ें बाइंडिंग होंगी, ये ध्यान रखना आप। ठीक है, तो यहाँ से आप इस जो आपका है स्टेटमेंट सेकंड वाला, सेकंड है आपका member nation are not bound. ठीक है, हाँ मेंबर्स के लिए यहाँ पे फ्रीडम होगी, बाकी जो और दूसरे स्टेट जो होंगे ना जो यहाँ पे डील करेंगे और कोई मतलब एक्सप्लोरेशन वगैरह करेंगे, कोई ट्रेड वगैरह करेंगे, उन पे वो जो है उनको बाउंड नहीं करेगा वो, मतलब क्योंकि वो ट्रीटी में आएंगे ही नहीं यहाँ पे। तो ये थोड़ा सा पॉइंट याद रखें, ठीक है, कि मेंबर नेशन को यहाँ पे फ्रीडम दी गई है। इसके अलावा सी जो है आपका वो है कि India is a member of the multi multi national partner, तो इंडिया इसमें मेंबर नहीं है। ठीक है, तो ये थर्टी फोर मेंबर का ग्रुप है एक तो, ठीक है, थर्टी फोर मेंबर का ग्रुप है, लेकिन इंडिया जो है इसमें पार्ट नहीं है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। बाकी सिंपल से आप चीज़ देख लें, सी एम एफ है, और ये आपको ध्यान रखना है कि कैसे कैसे चीज़ें चल रही हैं। ठीक है, तो आगे चलते हैं क्वेश्चन इसमें कि नाइन्टी थर्ड में देखिए आप, consider the following statement with reference to the political parties. ठीक है, पॉलिटिकल पार्टीज इन इंडिया कि registration of political party is govern by provision of RPA. अब रजिस्ट्रेशन वगैरह जो है ना, रजिस्ट्रेशन वगैरह के बारे में बातें जो है वो आप ये देखिए कि किस चीज़ में बातें होती हैं। तो आपका आरपीए जो है वहाँ पे बातें कुछ करता है, ठीक है, कि सेक्शन ट्वेंटी नाइन ए है, सेक्शन ट्वेंटी नाइन ए आरपीए 1951 का, वो रजिस्ट्रेशन जो है उसके बारे में बातें वहाँ पे करता है कि पॉलिटिकल पार्टी का या एसोसिएशन जो है ना उनका कैसे रजिस्ट्रेशन होगा। ठीक है, इसके अलावा आपका कंट्रीब्यूशन वगैरह कितने मिलेंगे तो आप ट्वेंटी नाइन बी में देख सकते हैं कि वहाँ पे कंट्रीब्यूशन के बारे में बात की गई है, जबकि ट्वेंटी नाइन सी जो है उसमें आपका डोनेशन वगैरह जो है उनकी डिक्लेरेशन की बात की गई है कि पॉलिटिकल पार्टी जो है उसको वहाँ पे डिक्लेयर करना जरूरी है। तो ट्वेंटी नाइन वाला जो सेक्शन है ट्वेंटी नाइन ए बी और सी, तो ए में आपका रजिस्ट्रेशन होगा, बी में आपका जो डोनेशन बाहर से आ रहा है वो है आपका कंट्रीब्यूशन जो है ना वो इसमें आएगा कि एक्सेप्ट करेंगी जो पॉलिटिकल पार्टी है वो इसमें मेंशन किया गया, और आपका डोनेशन जो आ रहा है वो ट्वेंटी नाइन सी में आएगा। तो आपका जो है registration of political party in government by provision, तो ये आपका फर्स्ट स्टेटमेंट राइट है। सेकंड है कि any party seeking registration has to submit an application to election commission within a period of thirty day for the date of formation, तो ये जरूरी है।
ठीक है, कि थर्टी डे के अंदर ना ऐसा कुछ काम होना चाहिए कि यदि आपने पार्टी जो है रजिस्ट्रेशन चाहती है, ठीक है, इस के सेक्शन जो है ट्वेंटी नाइन ए के अंदर, तो आपको तीस दिन के अंदर आपको जो है वहाँ पे आ, कह सकते हैं फॉर्मेशन के तीस दिन के अंदर आपको वहाँ पे प्रिस्क्राइब करना है कमीशन के सामने कि भाई हम लोग जो है रजिस्टर करना चाहते हैं पॉलिटिकल पार्टी के फॉर्म में। थर्ड स्टेटमेंट है कि आरपीए 1951 जो है ये एम्पावर करता है इलेक्शन कमीशन को डी रजिस्टर करने के लिए, तो डी रजिस्टर करने की पावर नहीं है आरपीए के अंदर। हाँ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की एक रूलिंग थी उसके अंदर जो है ना वहाँ पे एक जो रजिस्ट्रेशन जो है ना उसको कह सकते हैं कि वेरीफाई करने की पावर सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग से जो है इलेक्शन कमीशन वहाँ से डेराइव करता है। तो ये थर्ड स्टेटमेंट आप यहाँ से कर दें, हटा दें, तो बाकी आपका एक एक ही सेट बचता था वन और टू। ठीक है, तो ये थोड़ा सा पता करें, इसको याद रखें कि हाँ भाई रजिस्ट्रेशन जो है पॉलिटिकल पार्टी का वो आरपीए में है, लेकिन डी रजिस्ट्रेशन वहाँ पे इसमें मेंशन नहीं है। और थर्टी डे एक जो स्टेटिक क्वेश्चन डाला ना ये, इसकी आपको ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं थी, थर्टी डे है या नहीं है। यदि आप थर्ड को यहाँ से गलत कर देते तो आपका सेट वहाँ से बन जाता। नाइन्टी फोर क्वेश्चन पे देखिए, नाइन्टी फोर क्वेश्चन में आपका बात किया है कि with reference to activities of Mahatma Gandhi during the freedom struggle, ये आप खुद क्वेश्चन यहाँ पे कर सकते हैं कि एस्टेब्लिश की गई all India anti untouchability league. इनका मैं आपको टाइम पीरियड बस आपको बता देता हूँ कि कब कब यहाँ पे बनाई गई। ठीक है, तो all India anti untouchability league जो थी ना वो आपकी नाइनटीन थर्टी टू में बनाई गई। ठीक है, all India anti untouchability league बना दी, तो पहले लीग बना दी इन्होंने, फिर आपका हरिजन वीकली न्यूज़पेपर, तो हरिजन वीकली न्यूज़पेपर जिसमें आपको हरिजन जो है ना उनको चाइल्ड ऑफ गॉड कहा गया था ना महात्मा गांधी ने, तो ये आपकी इंग्लिश की मैगजीन थी, इंग्लिश का एक तरीके से न्यूज़पेपर था। ठीक है, तो ये आपका इसके नेक्स्ट ईयर उन्नीस सौ तैंतीस में ये यहाँ पे पब्लिश किया गया है। ठीक है, ताकि जो अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट जो है ना फाइट उसको लड़ी जा सके और आपका लिबरेट किया जा सके, डिस्क्रिमिनेशन जो उसको हटाया जा सके। इसके अलावा कांग्रेस से रेजिग्नेशन गांधी जी ने कब दिया, तो इसके अगले साल नाइनटीन थर्टी फोर में गांधी जी ने डिक्लेयर किया कि वो अब फिजिकल कनेक्शन जो है कांग्रेस के साथ में उसको ख़त्म कर देंगे। तो गांधी जी ने इसी टाइम पे कहा था इसके बारे में। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखें, तीन लगातार स्टेटमेंट है, ऑल इंडिया अनटचेबल लीग है, इसके अलावा आपका नेक्स्ट ईयर उसके हरिजन वीकली है, वीकली निकालते ही फिर वो क्या करते हैं कि रिजाइन कर देते हैं कांग्रेस से। तो तीनों का सीक्वेंस आप यहाँ से लगा लें। इसके अलावा नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन है कि कंसिडर करना है स्टेटमेंट को with regard to removal of vice president. तो वाइस प्रेसिडेंट के रिमूवल कैसे होता है तो आप यहाँ से देख लीजिए। ठीक है, कि इसमें क्या क्या चीज़ें मेंशन है कि the proceedings for his removal can be initiated only in Rajya Sabha. तो राइट से एकदम। इसके अलावा ये nominated member can not participate in his removal, तो नॉमिनेटेड मेंबर जो है वो पार्टिसिपेट कर सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है कि रिमूवल में नहीं कर सकता। ठीक है, इसके अलावा थर्ड स्टेटमेंट है आपका कि He can be removed only on the ground of violation of constitution. तो वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना, इसके ऊपर नहीं है ये चीज़, वहाँ पे ग्राउंड मेंशन है ही नहीं एक्चुअली, ठीक है, no ground mention in constitution, ये ध्यान रखना आप कि प्रेसिडेंट का तो है कि वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, लेकिन यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट का कोई भी ग्राउंड मेंशन नहीं है कि किस बेसिस पर उनका जो है रिमूवल किया जाएगा, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना है। और एक ध्यान रखना है इसमें कि इम्पीचमेंट का प्रोसेस उसमें इलेक्टेड प्लस नॉमिनेटेड, ठीक है, इलेक्टेड प्लस नॉमिनेटेड मेंबर जो है वो इम्पीचमेंट प्रोसेस में पार्ट ले सकते हैं। और ये जो पास होगा इम्पीचमेंट वो राज्यसभा पास करेगी इसको एब्सोल्यूट मेजोरिटी के साथ में, मतलब आपका टोटल मेंबरशिप जो है ना, टोटल मेंबरशिप उसका 50% से प्लस आपका यहाँ पे वोट मिलना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा आपका लोकसभा जो है वो सिंपल से कर देगी, सिंपल बाई लोकसभा, ठीक है। तो प्रेजेंट एंड वोटिंग वाली मेजोरिटी को सिंपल बोलते हैं, वो लोकसभा में चलेगी, जबकि आपकी जो स्पेशल मेजोरिटी जो है ना 50% टोटल मेंबरशिप का, ठीक है, ये आपका राज्यसभा में है। और ये जो आपका जो पॉइंट जो है कि कैसे ये होगा वो आपका राज्यसभा से ही रेजोल्यूशन जो है वो पास होना चाहिए। ये तो कुछ चीज़ आपको मालूम होना चाहिए। इसके अलावा भाई कितने टाइम के लिए होता है, तो 5 साल के लिए सीट लेते हैं, चेयरमैन होते हैं राज्यसभा के, ऐसी चीज़ें आपको पहले से मालूम है। सेकंड हाईएस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल आपकी ऑफिस है, ठीक है। तो इलेक्शन का मैनर जो है आपका आर्टिकल 66 वगैरह मेंशन किए गए, पॉइंट आपको पहले से आते होंगे। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 96 पे। In the context of socio religious reforms during the nineteen century, who among the following was active proponent of widow remarriage. तो विडो रीमैरिज के लिए किसने काम किया था, ठीक है। तो करवी वगैरह है, इन्होंने आपका जो विडो के लिए आपका हॉस्टल वगैरह यहाँ पे ओपन किए थे, इससे आप लिंक कर सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट वाला तो आपका ही है। इसके अलावा आपका मेहराम जी मालाबारी जो है ना, इन्होंने भी विडोज़ के लिए काम किया था, तो ये भी आपका ऑप्शन राइट है। लेकिन राधाकांत देव है ना, इनका शायद विडो वगैरह से लिंक नहीं था कि विडो वगैरह के बारे में कुछ ये काम करें, ठीक है। और इसलिए आप 1 और 3 को यहाँ से स्टेटमेंट को राइट करें, ठीक है। तो आप थोड़ा सा ध्यान रखें, ये रीमैरिज ऑफ हिंदू विडोज़ के लिए ऑर्गेनाइज एसोसिएशन इन्होंने करवा था, करवे वगैरह ने, ये आप थोड़ा सा पता होगा तो वहाँ से इसको एलिमिनेट कर सकते हैं। जबकि आपका राधाकांत देव वगैरह थे, ऑर्थोडॉक्स सोसाइटी से बिलोंग करते थे, तो इन्होंने स्टेटस क्यो जो है सोसाइटी में उसको मेंटेन करने की बात रखी थी। तो धर्म सभा वगैरह राधाकांत देव ने कैंपेन चला के बनाया था, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा पता रखें चीज़ों को। आगे चलते हैं हम। बहराम जी मालाबारी की मैंने आपको बताया, बिकेन ये जो है मालाबारी जो है ना, ये ब्रिटेन में इन्होंने कुछ प्रमोट किया था राइट्स के लिए, तो ये आपको थोड़ा सा मालूम होना चाहिए। मालाबारी की रिफॉर्म जो है उन्होंने एक बड़ा रोल प्ले किया 1891 में एज ऑफ कंसेंट एक्ट लाने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको मालूम होना चाहिए बहराम जी मालाबारी का एज ऑफ कंसेंट एक्ट 1891 का।
ठीक है, तो ये चीज़ आप यहाँ से कर लें। नाइन्टी सेवन क्वेश्चन पे चलें। नाइन्टी सेवन में है कि Seoul forest declaration recently news में थी, तो ये कब अडॉप्ट की गई? ठीक है, तो सियोल जो है आपकी यूएन फॉरेस्ट, आपका जो वर्ल्ड फॉरेस्ट्री कांग्रेस जो है ना, इसमें इसको अडॉप्ट किया गया है। तो ये पॉइंट आपका सीधा सा था। ठीक है, वर्ल्ड फॉरेस्ट्री कांग्रेस अभी आपकी सियोल में हुई, तो वहाँ पे आपका सियोल डिक्लेरेशन जो है ना, वहाँ पे यहाँ पे ये एक्सेप्ट यहाँ से की गई। आगे है question number 98 with respect to the history of reorganisation of states, इनको अरेंज करना है आपका। ठीक है, तो आपका मद्रास को तमिलनाडु में चेंज किया गया, ऐसा कुछ स्टेटमेंट आपका। इसके अलावा आपका जो आपका इनेक्टमेंट है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है, इसके बारे में बात करी गई है, तो रीऑर्गेनाइजेशन वाला है 1956 में आया था। ठीक है, इसके अलावा आपका फजल अली वाला जो था वो 1953 में था, जो आपका तीसरा स्टेटमेंट है। इसके अलावा आपका महाराष्ट्र स्टेट जो है ना, तो महाराष्ट्र गुजरात बनाया गया 1960 में था। तो ये जो आपका, इससे आप लिंक बैठा ही एक बार, ये 56 है स्टेट ऑर्गेनाइजेशन, 3 में है फजल अली, तो three three two four, three two four से थ्री टू फोर वन, फिर ये बचेगा मद्रास का तमिलनाडु में। तो मद्रास का तमिलनाडु में जो नाम है ना, ये कब चेंज हुआ होगा, बाद में चेंज हुआ हो गया, हाँ ये 1969 के आसपास, मतलब 70 के आसपास में ये काम हो रहा था। तो ये चीज़ याद रखें। दो चीज़ आपको पता रखना है इसमें, कौन सा, एक तो फजल अली और आपका एक स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि आपका स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट से पहले फजल अली आ गया, ये आपको मेन ध्यान रखना है। बाकी क्वेश्चन आपका यहाँ से अटेम्प्ट हो जाएगा। ठीक है, और आप इसमें देखें कि 99 क्वेश्चन में कि स्टेटमेंट आपको कहा है चीफ मिनिस्टर के बारे में, तो the term of the chief minister is not fixed by the constitution. ठीक है, तो ऐसा कुछ है क्या कि क्या टर्म रहेगी वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में, तो ऐसा कुछ मेंशन नहीं है कि कितनी टर्म होगी, जब तक आपकी जो आपकी कहते हैं कि पार्टी का जब तक रूल है, मेजोरिटी है, तब तक वो चीफ मिनिस्टर रहेंगे। इसके अलावा सेकंड है the salary and allowance of chief minister are determined by the governor. तो गवर्नर डिसाइड नहीं करता, ये तो आपका जो स्टेट लेजिस्लेचर है ये डिसाइड कर लेती है। तो आपका ये फर्स्ट वाला जो है यहाँ से देख लें। आर्टिकल 164 जो है यहाँ पे बात करी गई है प्रोविजंस की मिनिस्टर के बारे में क्या है, तो चीफ मिनिस्टर जो है वो ऐसी कोई पोस्ट के लिए वहाँ पे जो चीज़ें हैं फिक्स नहीं है। एक चीज़ और कही गई यहाँ पे जो गवर्नर की प्लेजर है ना, उसी पर ही ये जो है डिपेंडेंट रहते हैं, होल्ड तभी तक ऑफिस करते हैं जब तक कि प्रेसिडेंट की वहाँ पे प्लेजर है। ठीक है, मतलब प्लेजर मतलब आपका एक तरीके से जब तक गवर्नर के सामने आपका मेजोरिटी प्रूव रहेगी तब तक सीएम जो है वो वहाँ के हेड रह सकते हैं स्टेट के। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखें। इसके अलावा जैसे ही असेंबली में इनका कॉन्फिडेंस ये खोते हैं तो वहाँ पे इनको रिजाइन करना होता है या फिर गवर्नर उस उसको डिसमिस कर सकते हैं। इसलिए बोलते हैं उसको कि भाई इनको जो प्लेजर ऑफ गवर्नर है उस तक यहाँ पे ये सीएम बने रहते हैं। सैलरी अलाउंस वगैरह अलाउंस वगैरह है स्टेट लेजिस्लेचर, ये मैंने आपको बता दिया।
ठीक है। और ये आपका जो इनकी जो सैलरी अलाउंसेज है, ये आपके मेंबर जो है स्टेट लेजिस्लेचर के, ठीक है, ये सब चीज़ें इनको अलग से मिलती रहती हैं। लास्ट क्वेश्चन आपका with respect to the provisions of president's president rule, president rule की आप बात करें, इसमें क्वेश्चन आपको दिया है, आप खुद इसको अटेम्प्ट करना चाहें तो आप इसको कर सकते हैं कि the resolution of approving the president's rule should be passed by a simple majority by parliament, ठीक है। तो approving the president rule should be pass to simple majority parliament, ये आपको एक तो ये पॉइंट याद रखना है कि कोई भी रेजोल्यूशन है, प्रोक्लेमेशन करना आपका प्रेसिडेंट रूल का, ठीक है, या फिर इसको कंटिन्यू करना है, ठीक है, तो इसमें आपको सिंपल मेजोरिटी चाहिए होती है रेजोल्यूशन लाने के लिए, मतलब रेजोल्यूशन को अप्रूव अप्रूव करने के लिए, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए था कि प्रेजेंट एंड वोटिंग का आपका फिफ्टी परसेंट प्लस वन यदि वोट आ रहा है ना, तो वहाँ पे नेशनल इमरजेंसी आपका प्रेसिडेंट रूल जो है ना वो लाया जा सकता है। ये पॉइंट आप याद रखें। इसके अलावा state governor on behalf of the president approve the state budget during the dissolution of the state legislative assembly, तो ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं है, पार्लियामेंट है वो पास करती है स्टेट लेजिस्लेटिव बिल को और वहाँ के बजट को। तो ये आपका गवर्नर वगैरह जो है ना, इनका कोई यहाँ पर वो नहीं होता, पार्लियामेंट है यही यहाँ पे बजट वगैरह है और यहाँ पे एक बिल्स वगैरह है, जो लेजिस्लेटिव जो बिल है ना, इनको सबको पार्लियामेंट ही यहाँ पे क्लियर करती है, डिक्लेयर करती है, लेके आती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये अपना पूरा टेस्ट कंप्लीट हुआ। आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा। अपन नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे किसी एक कंप्लीट टॉपिक को लेके। अभी तक तो आपका ये हो गया था, ठीक है। कुछ इन्वायरमेंट के एक दो क्वेश्चंस जो है, पेपर जो है उनको भी सॉल्व करेंगे। ये पेपर आपने कर लिया, इसका आप पीडीएफ चाहे तो टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को शेयर करें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you for watching this video.